हाई वेलकम फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आज के मेरे इस नई वीडियो में आज का वीडियो है टॉप लोड केटेगरी से आज हम बात करेंगे बॉश के नियूली लॉंच टॉप लोड वाशिंग मशीन के बारे में जिसमें इन बिल्ट हीटर यानि की गरम पानी में का ऑप्शन मिल जाता है कोई भी टॉप लोड वाशिंग मशीन जिसके अंदर आपको इन बिल्ट हीटर मिलता है तो हीटर होने की वज़े से कपड़ों में से डर्ट जल्दी क्लीन होता है और वाशिंग का क्वालिटी भी आपको वहां पर बेस देखने को मिलता है इससे प आपको यह मॉडल मार्केट में एजली अवेलेवल होगा और मैंने भी यह वाशिंग मशीन डैली के अंदर लाजपतनगर के ग्रेट इस्टन रिटेल स्टोर से परचेस किया था तो आप भी अगर इस वाशिंग मशीन को डैली में ऑफलाइन परचेस करना चाते हैं तो इस वीडियो के description में contact person का name और number mention कर दूँगा आप उस पर call करके भी इस वाशिंग मशीन को परचेस कर सकते हैं तो कैसा यह वाशिंग मशीन दिखता है क्या इसके features हैं यह सब चीजे मैं आज आपको अपने इस वीडियो में explain करूँगा तो वीडियो को last तक देखेगा चलिए करते हैं इस वीडियो के तो इस वाशिंग मशीन के ऊवर वीव और बाकी सबी features जाने से पहले एक बार इस वाशिंग मशीन का हम लोग live working performance चेक आउट कर लेते हैं तो इस वाशिंग मशीन के अंदर हम लोग दो बाट टावल्स को वास रिंस और स्पिन करके देखेंगे कि क इस वाशिंग मशीन परफॉर्म करता है और कितना इसमें sound और vibration होता है एंड इस डेमो वीडियो को record करने के लिए हम लोग इसमें कोई liquid detergent या powder detergent का यूज नहीं करेंगे ताकि आपको जो अंदर के कपड़ों का movement हो वो प्रॉपर विजिवल हो प्रॉपर वेता है कर दो दो बहुआ है कर दो जो जो सीमें कर दो लोगा सब गार्टा बादाए सब्सक्राइल जो खोता देगा सबस्क्राइब झाल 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 घज उने हो यहाइब और सूप़ आपाइब दो पना और सुप पहाइब माइब आपाइब पिर अपाइब अचला आपाइब लाइब हो इंचला हुआईब हुआईब हाइब फिर उसके बाद बॉश की इस टॉप लोड वाशिंग मशीन के अंदर हमने सिंगल बैट के ब्लेंकेट को वाश करके देखा तो कोई भी इशू हमें इस मशीन के अंदर सिंगल बैट के ब्लेंकेट को वाश करने में नहीं आया तो इस वीडियो में आप देखते हैं कि जब ये सिंगल बैट के ब्लेंकेट को वाश करती है तो कैसा इसका वाशिंग, रिंसिंग और स्पिनिंग का एक्शन देता है अब ये देखते हैं अपने इस वीडियो में किसा के गाहाई सौ शभण एक्शन देखते हैं साव किसा वाई Pe gez Right और उसर उररी को और धोगाई झाथन आप имеет अज़ी घर खागड़ागर क्ट ku में तो इसकान और नौ हूँता हैं गड़ प्यार प्यार आग प्याल कि फिर उसके बाद हमने इस वाशिंग मशीन के अंदर सिंगल बैट के कमफर्टर को वाश करके देखा और कोई भी इश्यू हमें कमफर्टर वाश करने में भी इस मशीन के अंदर नहीं फेस हुआ तो बहुत अच्छी तरह से इस वाशिंग मशीन ने उस सिंगल बैट के कमफर्टर को वाश, रिंस और स्पिन किया तो उसको भी हम लोग एक बार अपने इस वीडियो में चेक आउट कर लेते हैं तो जैसा यह वाशिंग मेशीन अभी वर्क कर रहा है तो कई बार कस्टमर का क्वेशन आता है कि हम लोग चलते वे वाशिंग मेशीन के अंदर कपड़ों को रिलोड कर सकते हैं जी हां बिलकुल कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें आपका वाशिंग एक्शन चल रहा है वाशिंग मेशीन के अंदर हम लोग यहां से इसको पॉस करेंगे पॉस करने के बाद आप देखेंगे तो इसके डिस्प्ले पे लिखा रहा है वाउ साइकल इस पॉस्ट अब आप इसके लिड को ओपन करके आपको कपड़े लोड या अनलोड करना है तो आप इसमें इसली कर सकते हैं देन वापे स्टार्ट करने के लिए आप इसके पिले के बटन को आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं यह आप चलती है मसीन वाकर डिरेक्टले आप इसके लिड को ओपन करेंगे तो भी यह मसीन स्टॉप हो जाएगा इस तरीके से एरर आएगा आप देख सकते हैं ठीक है यहाँ पर आपका यह E3 मसीन लेड ओपन का एरर आपके सामने आएगा फिर दुबारा स्टार्ट करने के लिए आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं, मसीन का साइक्ल दुबार से स्टार्ट हो जाएगा यह साइकल अपर स्टार्ट हो चुका है एक और कॉश्चिन कई बार मुझे कमेंट बॉक्स में आता है कि अगर टॉप लोड वाशिंग मसीन वर्क कर रहा है और बीच में अगर पावर फेलेर हो जाए, मतलब अगर अगर इलेक्रिटी चला गया और जाके अगर वापिस आता है तो वाशिंग मसीन अपने साइकल को वहीं से रिजूम करेगी और नहीं करेगी तो यह भी हम लोग चेक करते हैं अपने इस लाइव डेमो में अब इस वाशिंग मेशिन का हम लोग करते हैं पावर कट तो इसका पावर कट हम लोग करके देखेंगे यह देखिए यहां पर यह वाशिंग मेशिन का पावर कट हो चुका है एकब यह ढम सब्सक्राइब सरे अपने वसाइकील आपने से रिजूम करती आप कर तो पर पर आप रहां देख सेक्ते हैं मसी ने अपने सैनगों को वहीं से खुला कर जहांसे से इसने प्लाई तो पावा रिजूम आप अपने अपने सांग के ऊछी के आपrael झाल, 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 झाल.